Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मैं हूं SNEHA SHARMA। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं यूपीएससी का prelims last year question paper जो हुआ था फोर्थ अक्टूबर को। एंड इसमें हम G.S. Paper-1 जो हमारा जनरल स्टडीज़ का पेपर होता है वो उसकी एनालिसिस एंड हम कौन से क्वेश्चंस आए थे उनके सॉल्यूशंस देखने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने history and art and culture के क्वेश्चंस देखे थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो पार्ट वन एंड पार्ट टू में हमने दो वीडियोस में ट्वेंटी क्वेश्चंस जो लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर में आए हैं वो कवर करे हुए हैं। सो ये, अ, वीडियो आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अगर आप नेक्स्ट एग्ज़ाम देने वाले हैं दो हज़ार इक्कीस के प्रीलिम्स का या फिर दो हज़ार बाईस में, तो आपको लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस पता होनी चाहिए, कितने क्वेश्चन कहाँ से पूछे गए और किस बुक से किस पार्ट से पूछे गए हैं। ये जानने के लिए आप वीडियो लास्ट तक देखें। आज हम डिस्कस करेंगे कौन से Geography and Environment, अ, टॉपिक के जो हमारे स्टैटिक पोर्शन होता है वो कहाँ से आए हैं, कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हैं, प्लस उनके सॉल्यूशंस और analysis. So this is presented by me SNEHA SHARMA। Uh, before starting this video, if you find it useful, please like, share and subscribe this video, uh, and you can share with your aspirant friends. So start with your first question. तो हमारा पहला क्वेश्चन आता है एनवायरनमेंट में से हम कर रहे हैं। ओके, तो सबसे पहले हम एनवायरनमेंट के क्वेश्चंस देखते हैं। तो एनवायरनमेंट में सिर्फ क्वेश्चन नंबर वन आया है हमारा, with reference to India's desert national park, which of the following statements are correct. Okay, तो हमें बताना है जो इंडिया में एक डेजर्ट नेशनल पार्क है उनकी, उनसे रिलेटेड तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, हमें बताना है इन स्टेटमेंट में से कौन सा करेक्ट है। सो फ्रेंड्स, हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है it is spread over two district, ये दो ज़िलों में फै-, अ, फैला हुआ है ये डेजर्ट नेशनल पार्क। दूसरा कहता है कि यहाँ पे कोई ह्यूमन हैबिटेशन नहीं है पार्क में। थर्ड स्टेटमेंट कहता है it is one of the natural habitats of great Indian bustard, जो हमारा एक, अ, बर्ड की स्पीशीज़ है। ओके, तो ये इसमें पाई जाती है इस नेचुरल हैबिटेट में। तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, कॉमन सेंस वाला। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता है और आप बिल्कुल भी नहीं जानते हैं डेजर्ट नेशनल पार्क में, तो आपको जैसे कि पता है इंडिया में मोस्टली डेजर्ट कहाँ है, हमारा रन ऑफ कच्छ और राजस्थान और गुजरात वाले बॉर्डर एरियाज़ में डेजर्ट पाया जाता है। तो आप बता सकते हैं कि किन ज़िलों में फैला हुआ है, ठीक है। तो मोस्टली राजस्थान में है डेजर्ट नेशनल पार्क और ये नेशनल पार्क है, ठीक है। क्या लिखा है, नेशनल पार्क। तो हमारे देश में जितने भी नेशनल पार्क्स हैं उनमें टूरिज़्म अलाउड रहता है। किसी किसी में जो बहुत ही हमारे, आ, सेंसिटिव जोन्स हैं या फिर किसी एरियाज़ में टूरिज़्म जाना आ, हमारा प्रोहिबिटेड होता है। ओके, तो इसमें जैसे नेशनल पार्क है तो ऑब्वियसली उसमें ह्यूमन हैबिटेशन होगा इनसाइड पार्क में, तो हमारा सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। अगर हम कॉमन सेंस से ही ये क्वेश्चन दे तो हमारी इसमें सेकंड स्टेटमेंट गलत है। तो आप कॉमन सेंस से बता सकते हैं फर्स्ट और सेकंड भी हमारा गलत होगा, सेकंड थर्ड ओनली, बी बी भी गलत होगा और डी भी गलत होगा क्योंकि इसमें सेकंड ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, there is no human habitation, human habitation national park में है। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाता है यहाँ पे C, one and three only. और अगर हम वैसे इनको एक्सप्लेनेशन में देखते हैं तो ये हमारा जो डेजर्ट नेशनल पार्क है ये हमारा one of the largest protected lands है इंडिया पे। और ये हमारा कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ये हमारा जैसलमेर और बाड़मेर जो दोनों डिस्ट्रिक्ट हैं हमारे राजस्थान के। ठीक है, तो मैंने आपको बताया जैसे ज़्यादातर डेजर्ट हमारा राजस्थान गुजरात में फैला हुआ है, तो ये हम बता सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट ठीक हो गई। राजस्थान के दो ज़िले जैसलमेर जहाँ पे बहुत सारा रेगिस्तान है, डेजर्ट है, एंड बाड़मेर के एरिया में फैला हुआ है, तो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट हो जाता है। सेकंड स्टेटमेंट हमारा गलत क्यों होता है, the parks vegetation is protected by local communities. जो हमारी लोकल कम्युनिटीज़ हैं उनको इन्होंने प्रोटेक्ट कर रखा है। जो लोकल कम्युनिटीज़ में बिश्नोई एक हमारी बिश्नोई नाम के कम्युनिटीज़ ने जो वहाँ की लोकल कम्युनिटीज़ प्रजाति है, तो ये हमारा सेकंड स्टेटमेंट गलत हो जाता है। अगर हम थर्ड स्टेटमेंट की बात करें, one of the natural habitats of great Indian bustard, तो जो हमारा डेजर्ट नेशनल पार्क है राजस्थान में, ये मोस्ट प्रोमिनेंटली हैबिटेट हमारा ग्रेट इंडियन बास्टर्ड के लिए, तो ये भी स्टेटमेंट हमारा करेक्ट हो जाता है। तो one and three, answer number C is the correct answer. फिर हम चलते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। तो सेकंड क्वेश्चन में तीन स्टेटमेंट दी गई हैं और हमें बताना है इन स्टेटमेंट्स में से कौन सी करेक्ट है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं अपना। Statement one, uh, statement one says 36% of India's districts are classified as over exploited और critical by the Central Ground Water Authority. ठीक है, तो ये हमारी सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी है जो सर्वे निकालती है, जिसमें ये आ, हमारे देश के अलग-अलग ज़िलों को एक स्टेज पे रखा जाता है, एक सर्वे होता है कि वो कितना क्रिटिकल है या फिर कितना एक्सप्लॉयटेड है या कितना नेचुरल या रेगुलर कंडीशन, नेचुरल कंडीशंस में है। ओके, तो ये हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट दी गई है। सेकंड स्टेटमेंट क्या कहती है, C G W A that is Central Ground Water Authority was formed under the Environment Protection Act. ये हमें बताना है इस एक्ट के अंदर बनी थी या नहीं। थर्ड स्टेटमेंट कहता है India has the largest area under ground water irrigation in the world. ये कहता है पूरी दुनिया में इंडिया एक सबसे बड़ा, इंडिया एक ऐसा देश है जहाँ पे सबसे ज़्यादा जो इरिगेशन सिंचाई होती है खेतों की, वो ग्राउंड वाटर जो हमारे ज़मीन के अंदर से हम पानी निकालते हैं उससे होती है। तो इन स्टेटमेंट में से हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो हम इसका एनालिसिस देख लेते हैं।
सो गाइस फर्स्ट जो हमारा एक्सप्लेनेशन है उसमें आप देख सकते हो कि more than fifty percent of India district are classified as over exploited. तो अकॉर्डिंग टू दिस सर्वे से थर्टी सिक्स परसेंट नहीं, पचास परसेंट से ज़्यादा, पचास परसेंट से ज़्यादा जो इंडिया के डिस्ट्रिक्ट हैं वो ओवर एक्सप्लॉयटेड हैं और क्रिटिकल एक बहुत ही बुरी कंडीशंस में अकॉर्डिंग टू दिस अथॉरिटी। तो हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट गलत हो जाती है। सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। सी जी डब्ल्यू है जो हमारा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर बना था अंडर सेक्शन थ्री, तो हमारी statement second is correct. Large कहता है कि सॉरी थर्ड स्टेटमेंट कहता है India has the world's largest ground water well equipped irrigation system, जहाँ पे अच्छा इरिगेशन सिस्टम बनाया गया है हमारे खेतों की सिंचाई करने के लिए। तो हमारा third statement is also correct. So answer is B two and sorry answer number B two and three only. So हमारा सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। Question number three, question number three बताया हमारा क्रिटिकल टाइगर हैबिटेट के बारे में। जैसे कि आपको पता है हमारा टाइगर सर्वे होता है, टाइगर की पॉपुलेशन इंडिया में बढ़ गई है, जो उनका टारगेट था उससे पहले ही हमने काफ़ी ज़्यादा अचीव करा है और टाइगर की ब्रीडिंग और अदर ऑप्शंस जो हमारे प्रोसेस थे उसकी वजह से टाइगर की हैबिटेशन बढ़ गई है। तो टाइगर्स हैबिटेट और हमारे टाइगर रिजर्व्स हैं जितने, ओके, नेशनल पार्क हैं या फिर जितनी भी इनकी पॉपुलेशन इससे रिलेटेड मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इससे क्वेश्चन एक यूपीएससी में पूछा गया है। ओके, तो हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Among the following tiger reserves, हमें इन टाइगर रिजर्व्स में से बताना है which one has the largest area under critical tiger habitat. जो हमारा टाइगर का हैबिटेट है उसका जो बहुत ही मतलब हमें ये बताना है कि सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा एरिया किस नेशनल किस हमारे रिजर्व का है जहाँ पे टाइगर्स को रखा जाता है। तो आप सबसे पहले देख सकते हो कॉर्बेट नेशनल पार्क जो हमारा उत्तराखंड में है, Ranthambore and third is Nagarjuna Srisailam जो हमारा आंध्र प्रदेश में है, एंड सुंदरबन जो हमारा वेस्ट बंगाल में है। ओके, सुंदरबन पूरा वेस्ट बंगाल बांग्लादेश तक पूरा फैला हुआ है। ओके, तो हमें इनमें बताना है कि कौन से जो रिजर्व्स हैं उनका सबसे ज़्यादा एरिया है। ठीक है, तो हम पहले इनका एरिया देख लेते हैं। जो हमारा नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश है, ये हमारा आ, सबसे आप देख सकते हो सबसे बड़ा है एरिया में। ओके, एक टाइगर सर्वे आता है जिसमें सबसे स्मॉलेस्ट एरिया और लार्जेस्ट एरिया आता है, उससे आप पढ़ सकते हो, उससे आप क्लियर कर सकते हो। ओके, तो सबसे हमारा नंबर वन पे है नागार्जुन सागर जो हमारा आंध्र प्रदेश में, जिसका एरिया है two five nine five square kilometre, ये पच्चीस सौ से ज़्यादा स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। फिर हमारा बात करते हैं सेकंड आता है हमारा पक्के, जो अरुणाचल प्रदेश में है, नॉर्थ ईस्ट में 683 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। और थर्ड है मानस, जो हमारा असम में है, जो हमारा वन हॉर्न राइनोसोरस के लिए फेमस है, 840 स्क्वायर किलोमीटर के लिए। And fourth is Periyar, Kerala में जो है, और इसका एरिया है 881 स्क्वायर किलोमीटर। तो ये हमारे टॉप फोर हैं जो लार्जेस्ट एरिया है हमारा टाइगर हैबिटेट के लिए, जहाँ पे सबसे ज़्यादा बाघों को रिजर्व रखा जाता है उनके प्रोटेक्शन के लिए। ओके, तो इसमें हमारा आंसर हो गया सी, नागार्जुन श्रीशैलम। ओके, फिर हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर पे। Question number four is also from environment. ये हम जो क्वेश्चन कर रहे हैं स्टार्टिंग से, ये हमारे सारे अभी एनवायरनमेंट के क्वेश्चंस आ रहे हैं। इसके बाद हम लास्ट में ज्योग्राफी के क्वेश्चंस देखेंगे at the end of the video. उसके बाद अब देखिए फिर हमारा फोर्थ क्वेश्चन क्या कहता है, if a particular plant species, अगर कोई हमारी एक पर्टिकुलर स्पीशीज़ है, हमारे प्लांट की प्रजाति है पौधों की, is placed under schedule six, अगर उसको schedule six of wild life protection act 1972, ये जो हमारा एक्ट है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, इसको अच्छे से पढ़िए। ओके, जो भी हमारे से रिलेटेड करंट अफेयर्स में आता है, इससे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं पिछले कुछ सालों में, क्योंकि आपको पता है जो भी हमारी प्लांट हो गया, फ्लोरा एंड फ्लोना फोना हो गया, जितनी भी स्पीशीज़ हमारी डिक्रीज़ होती जा रही है due to the climate change और different different global warming reasons और ह्यूमन मैन मेड रीजंस जो हम पोल्यूशन करते हैं उनसे स्पीशीज़ कम होती जा रही हैं। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 एक ऐसा एक्ट है जो प्रोटेक्शन देता है, प्लस रूल्स एंड रेगुलेशंस देता है to protect flora and fauna species. Okay, तो क्वेश्चन नंबर फोर कहता है ऐसी कौन सी पर्टिकुलर प्लांट स्पीशीज़ है जो शेड्यूल सिक्स में, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है उसके सिक्स में रखी गई है और उसके इम्प्लीकेशंस क्या हैं। तो हमें चार स्टेटमेंट दी गई हैं, हमें इनमें से बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो सबसे पहले हम स्टेटमेंट पढ़ लेते हैं क्या कहती है। आ, सबसे पहला ए स्टेटमेंट कह, स्टेटमेंट ए कहती है a licence required to cultivate that plant. ये कहता है हमें एक लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी उनको कल्टीवेट करने के लिए उस पौधे को, अगर वो शेड्यूल सिक्स में आता है तो। सेकंड कहता है such a plant can not be cultivated under any circumstances, मतलब हम उस प्लांट को कर ही नहीं सकते हैं, हम उनको कल्टीवेशन उसका कर ही नहीं सकते, ना उसे बो सकते हैं, ओके, ना उसकी आ, खेती कर सकते हैं। ओके, सो सेकंड कहता है it is a genetically modified crop plant. So GM जो हमारा बहुत ही काफ़ी सालों से चल रहा है, जेनेटिकली मॉडिफाइड होता है क्रॉप को हम उसकी जीन में कुछ चेंजेस करके एक नई स्पीशीज़, एक नई नई प्रजाति लाते हैं, जिससे हमें कुछ एक नया प्रोडक्ट निकलता है, नया क्रॉप मिलता है और वो एक वेल नोन और कह सकते हो आप बहुत ही अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्ट मिलता है। तो इससे भी काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं what is genetically modified और बायोटेक्नोलॉजी से रिलेटेड। ओके, सो ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट कहता है it is a genetically modified crop plant. तो ये जो क्रॉप प्लांट है जो शेड्यूल सिक्स में दिया गया है वो हमारा जीएम प्रोडक्ट होता है। फोर्थ स्टेटमेंट कहता है such a plant is invasive and harmful to the ecosystem. So invasive plant वो होता है जो घुस के दूसरी स्पीशीज़ को हार्म पहुंचाता है और उनको ख़त्म कर देता है। जैसे कोई एनिमल्स हैं और एनिमल्स की या फिर हमारी कोई यूनिसेलुलर ऑर्गेनाइज ऑर्गेनिजम्स हो गए, उनकी फंगस या फिर वो बहुत ज़्यादा एल्गी बढ़ती जा रही है तो उसके एक इन्वेसिव प्लांट को प्लांट करा जाता है वहाँ पे, उसमें वहाँ पे छोड़ा जाता है ताकि जो हमारे हार्म कर रही है उनको खा सके और उनको ख़त्म कर सके। ऐसे ही ये प्लांट बोल रहा है कि ये जो प्लांट दे रखा है ये शायद इन्वेसिव है और हमारे इकोसिस्टम को हार्मफुल है, मतलब जो ऑलरेडी नेचुरल जो रेगुलर नेटिव स्पीशीज़ हैं उनको ख़त्म कर देगा। तो ये चार स्टेटमेंट दी गई हैं, हमें इनमें से बताना है आंसर कौन सा ठीक है। तो जो शेड्यूल सिक्स में दिया जाता है उसमें क्या होता है कि इस प्लांट को वो थोड़ा प्रोटेक्ट करना पड़ता है और उसको हम कल्टीवेट नहीं कर सकते हैं किसी भी सर्कमस्टांसेस में। ओके, तो answer number B is correct. Why why B is correct? The specified endemic plants. Okay, जैसे आपने पढ़ा एंडेमिक होता है किसी एक पर्टिकुलर रीजन्स में ही वो उगता है तो वो एंडेमिक प्लांट्स है। In schedule six of the wild life protection act are prohibited from cultivation planting special. तो शेड्यूल सिक्स में क्या दिया हुआ है कि जो प्लांट्स इसके अंदर आएँगे वो प्लांट्स को हम किसी भी कंडीशन में उनको प्लांट प्लांट नहीं कर सकते हैं ना कल्टीवेट कर सकते हैं, वो आ, हमारे प्रोहिबिटेड हैं, जो बैन है हमारे। ठीक है, तो हमारा हो गया answer number B is correct. Next question आ जाता है हमारा social cost of carbon. Same मैंने आपको बोला जैसे हम एनवायरनमेंट पढ़ रहे हैं, आपको पता है क्लाइमेट चेंज कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, पोल्यूशन, हमारा global warming, this is the biggest problem at this time in twenty first century. As you all know we are suffering from man made pollution and other global warming pollution. So इससे क्वेश्चन आना बनता ही बनता है। जैसे मैंने आपको बताया कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से आया है एनवायरनमेंट में, ऐसे ही हमारा आया है सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन। क्या हमारे समाज को कीमत चुकानी पड़ती है हमारे कार्बन की मात्रा इंक्रीज़ होने में। सो ऐसा नहीं है कार्बन इंपॉर्टेंट नहीं है, कार्बन इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। अगर कार्बन नहीं होता तो जैसे आइस एज में पूरा बर्फ़ बन गई थी पूरी धरती, ओके, जैसे वो पिघली नहीं थी, तो गर्मी भी ज़रूरी है ज़िंदगी के लिए। So carbon is also important for life. But अगर इसकी मात्रा इंक्रीज़ होती है जैसे कि आपको पता है तो उससे पोल्यूशन बढ़ता है, ग्लोबल वार्मिंग होती है and leads to many many consequences which are really harmful for the human और animals as well other uh, any for life. Okay, सो, इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? We are doing fifth question of environment that comes in the last year question paper. So which one of the following statement best describe the term. हमें ये बताना है इन चार स्टेटमेंट में से कौन सी टर्म बेस्ट डिस्क्राइब करती है सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन को। सो, हम पढ़ लेते हैं स्टेटमेंट वन क्या कहती है। इट इज़ अ मेजर, ये एक तरीका है, एक, एक रास्ता है in the monetary value of the long term damage done by tons of carbon dioxide emissions in a given year. Okay, ये एक हमारा मेजर है जो हमने लिया है ताकि हम लंबे समय तक जो नुकसान करा है कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशंस ने, चाहे हमारे, अ, पोल्यूटेंट्स हो जो हमारे ट्रैफिक से निकलते हैं या फिर हमारे पोल्यूशंस होते हैं केमिकल्स इंडस्ट्री से निकलते हैं, हम बहुत सारे रीजंस हैं जिनसे टन्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड हमारे एटमॉस्फेयर में जाती है और हमारी ओजोन लेयर को, आ, बहुत ही थिन कर देती है। ओके, तो ये उसकी कॉस्ट है, मॉनेटरी वैल्यू, क्योंकि हम अपने पैसा लगा के ही और अपने एफर्ट्स से जो भी कॉस्ट आएगी, ठीक है, समाज में जो भी हम बदलाव चाहते हैं उसके लिए हमें मॉनेटरी वैल्यू अपनी इकोनॉमी से पैसा लगाना पड़ता है। और ये लॉन्ग टर्म डैमेज है, कोई शॉर्ट टर्म तो है नहीं, बहुत ही सालों बाद ये रिवर्स होगा। ओके, रिवर्स भी नहीं कह सकते, बहुत ही कम मात्रा में आ, कम होगा इसका जो असर है, ठीक है। इसलिए कहते हैं ये एक मॉनेटरी वैल्यू है, एक ऐसी कीमत है जो हम अपने, आ, अपने देश के ख़जाने से चुकाएँगे, जो बहुत ही लंबे समय तक चलेगी। जो हमारे कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस है एक साल के अंदर जिन्होंने टन्स ऑफ टन्स आप देख सकते हो कार्बन डाइऑक्साइड एमिट हुई है, उसको रोकने के लिए, उसको थोड़े से लेवल पे कम करने के लिए। फिर सेकंड स्टेटमेंट क्या कहती है, सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन क्या है। Social cost of carbon, the requirement of fossil fuels for a country to provide goods and services to its citizens based on the burning of those fuels. और सेकंड स्टेटमेंट कहती है ये वो, अ, कॉस्ट है जो हम फॉसिल फ्यूल्स यूज़ करते हैं, ओके, किस लिए, गुड्स एंड सर्विस प्रोवाइड करने के लिए to the citizens of a nation. Okay, ये नहीं है, so this statement is wrong. Third statement क्या कहती है, efforts put in by a climate refugee to adapt to adapt to live in a new place. Okay, तो थर्ड स्टेटमेंट कहती है कि ये जो हमारा, अ, एफर्ट्स डाल रहे हैं, जो हमारे काम कर रहे हैं क्लाइमेट के रिफ्यूजीज, ताकि वो एक नया प्लेस बना सके जीने के लिए। ओके, तो ये कोई, अ, सेंस नहीं बनती है, this is very wrong. Uh, fourth statement says contribution of an individual person to a carbon footprint on the planet earth. ये कहता है कि एक, एक एक आदमी की, एक सिंगल बंदे का कंट्रीब्यूशन है हमारा कि वो कार्बन इंक्रीज कर रहा है हमारे धरती पे।
तो अगर हम बात करें सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन, मतलब इसका कॉमन सेंस अगर आप सोचोगे तो जो कार्बन हम इंक्रीज़ कर रहे हैं, ठीक है, जो कार्बन हम इंक्रीज़ कर रहे हैं उसकी हमें क्या कीमत चुकानी पड़ेगी। तो फोर्थ क्वेश्चन इस सेंस से गलत बैठता है, इससे मैनिंग नहीं करता क्योंकि इंडिविजुअल का नहीं है, ये एक इंडिविजुअल का नहीं है, contribution by an individual person, ये पूरे अर्थ में जितने भी लोग रहते हैं, अब प्लस फैक्ट्रीज हो गई, प्लस हमारा ट्रैफिक हो गया और अदर रीजंस हो गए जो हमारे कार्बन को इंक्रीज़ करते हैं, तो ये हमारा एक कलेक्टिव कॉस्ट है। तो ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है, तो आंसर हो गया हमारा A. So answer number A है जी, हमारा एक ऐसा मेजर है जिसमें हमें मॉनेटरी वैल्यू में, हमें पैसों की वैल्यू में कीमत चुकानी पड़ेगी बहुत ही लंबे समय तक जो भी हमने कार्बन का एमिशन करा है। So answer number is A correct. तो एक्सप्लेनेशन कहता है the social cost of carbon is the basis of present value of the future damages. Okay, ये हमें आज कीमत चुकानी पड़ेगी जो हम फ्यूचर में डैमेजेस करेंगे, that one additional unit of carbon emission can induce in the environment. क्योंकि फ्यूचर में भी आप अगर एक यूनिट भी कार्बन, अ, हमारे एटमॉस्फेयर में, एनवायरनमेंट में डाल रहे हो तो उसकी कॉस्ट हमें अभी चुकानी पड़ेगी। So this is the fifth question. Next question आ जाता है हमारा इंडियन एलिफेंट्स के बारे में। इंडियन एलिफेंट्स के बारे में ये क्वेश्चन आ जाता है। ये कहता है हमारा with reference to Indian elephants consider the following statement. Same हमारे चार स्टेटमेंट दिया, हमें बतानी कौन सी करेक्ट है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है the leader of an elephant group is female. ये कहता है कि जो हमारा एक झुंड है, हाथियों का झुंड, उसका लीडर हमेशा एक फीमेल होता है। सेकंड स्टेटमेंट कहती है the maximum gestation period can be twenty two months. So gestation period होता है हमारा जैसे एक फीमेल, जैसे हमारा ह्यूमन बींग्स में एक प्रेगनेंसी का पीरियड होता है जो अप्रॉक्स नाइन मंथ्स का होता है, it can increase and decrease due to other circumstances. So जो हमारा एलिफेंट है एक मैमल है और उसका गेस्टेशन पीरियड सबसे मैमल्स में सबसे लॉन्गेस्ट होता है, आ, हमारा बहुत ही लॉन्ग में होता है, सबसे लॉन्ग होता है और इस स्टेट में कहता है ट्वेंटी टू मंथ्स का। थर्ड स्टेटमेंट कहता है an elephant can normally go on calving till the age of forty years only. Third, third statement हमारा बताता है काल्विंग के बारे में कि वो फोर्टी ईयर्स तक, सो काल्विंग पीरियड होता है व्हेन जब हमारा एलिफेंट का काव होता है, जो उसका बच्चा होता है वो उसके मदर के साथ रहे, फीमेल एलिफेंट के साथ, उसकी मदर के साथ। तो ये हमारा फोर्टी ईयर्स का नहीं होता है, इससे कम होता है, फाइव ईयर्स का अप्रॉक्स होता है जब बच्चा अपने माँ के साथ रहता है, उसके बाद वो अलग हो जाता है। So fourth statement is about among the states in India the highest elephant population is in Kerala. ये कहता है कि हमारे इंडिया की केरला स्टेट में एलिफेंट्स की पॉपुलेशन ज़्यादा है। ओके, तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें सो हमारा इसमें से आंसर है ए एंड बी आ, क्यों ये हम एक्सप्लेनेशन में देख लेते हैं। The answer is A and A कहता है first and second statement is correct. तो जो हमारे काल्स होते हैं, अभी हमने बात करी काल्स की, जो एलिफेंट के बच्चे होते हैं उनको काल्स बोलते हैं। Calves generally live with mother till the age they are five years old, after which the males leave the herd but the females remain. Okay, इसमें हमारे जो काल्स होते हैं उसमें फीमेल्स तो रह जाती है और पाँच साल के बाद मेल्स चले जाते हैं। इसका मतलब हमारी स्टेटमेंट वन करेक्ट है और स्टेटमेंट थ्री इनकरेक्ट है। ठीक है, क्योंकि थ्री में बोला है फोर्टी ईयर्स तक, तो ये हमारी स्टेटमेंट गलत हो गई और फर्स्ट ठीक हो गई। फिर हम बात करते हैं elephants have the longest gestation period. हमने गेस्टेशन पीरियड की बात करी थी सेकेंड स्टेटमेंट में, तो ये हमारा जो जेंटल जाइंट्स प्रेगनेंसी होती है, ओके, जो हमारे जाइंट्स क्रिएचर्स हैं, मैमल्स हैं, उसमें ज़्यादातर हमारी डेढ़ साल से ऊपर ही रहती है हमारी gestation period. The average gestation period of an elephant का होता है हमारा six forty to sixty days. Okay, six forty to sixty days approximately हमारे नाइन्टी फाइव वीक्स का रहता है। तो ये लॉन्गेस्ट पीरियड हमारा सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। फिर हम बात करते हैं कि हमारा जो हाईएस्ट पॉपुलेशन है केरला में, तो जो हमारा Karnataka is the highest number of elephants in India, तो हमारा फोर्थ स्टेटमेंट भी गलत हो गया, तो आंसर हमारा हो गया one and two. Okay, so answer number is A. फिर आता है हमारा सेवेंथ क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन भी हमारा है प्रोटेक्टेड एरिया से। मोस्टली ये प्रोटेक्टेड एरियाज, प्रोटेक्टेड स्पीशीज़ के बारे में पूछा जाता है। तो ये कहता है कावेरी बेसिन पे कौन कौन सी प्रोटेक्टेड एरियाज, नेशनल पार्क या रिजर्व वगैरह सेंचुरीज बनी हुई हैं। ओके, सो हमारे तीन टाइप के प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, नेशनल पार्क, हमारे reserves and biosphere reserve and wildlife sanctuaries. तो हम क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। सो क्वेश्चन में हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, हमें इनमें से बताना है कि कौन सा करेक्ट है। तो फर्स्ट है जो हमारा नगरहोल नेशनल पार्क, ये भी हमारा कावेरी बेसिन पे है। Third is Papikonda national park, ये गलत है, ये हमारा है गोदावरी रिवर बेसिन पे। And third is Sathyamangalam tiger reserve, this is also on Kaveri basin. Fourth is Wayanad wildlife sanctuary, this is also present in Kaveri basin. जो हमारी कावेरी रिवर है, okay, that flows through Tamil Nadu and and हमारे कर्नाटका। सो हमें आंसर दिए गए हैं one and two only, three and four only, one three four and one two three four. So answer number is C is correct, क्योंकि हमारा सेकंड स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि हमारा जो पापीकोंडा नेशनल पार्क है that is present that lies on Godavari river basin. Okay, so this is about question number seven. Next question is about with reference to India's biodiversity, Ceylon frogmouth, coppersmith, barbet, grey chinned minivet and white throated redstart are. तो हमें इनमें से बताना है किस स्पीशीज़ हैं, ये कौन सी आ, हमारी कौन सी लिविंग बीइंग की स्पीशीज़ हैं, हमें ये बताना है। तो सबसे पहले हम बायोडाइवर्सिटी की बात करते हैं। Biodiversity is a place where different flora and fauna, sorry, different different So India's biodiversity, biodiversity is that place where different living beings uh, live together. Okay, so Ceylon frogmouth, ठीक है, Ceylon is Sri Lanka's oldest name, it's Asian name. Okay, तो सिलोन श्रीलंका का फ्रॉग माउथ, फ्रॉग माउथ सुन के आपको याद आएगा हमारा फ्रॉग। ओके, तो फ्रॉग से आपको लगेगा ये एम्फीबियन है जो हमारा गलत है। ओके, फिर आता है कॉपर स्मिथ बारबेट। ओके, ये एक बर्ड स्पीशीज़ है। ग्रे चिन्ड मिनीवेट, ये भी एक बर्ड स्पीशीज़ है। एंड वाइट थ्रोटेड, जिसके गला होता है, तो मोस्टली आप कॉमन सेंस लगा सकते हो कि white throated redstart. Okay, mostly coppersmith red चीज़ हमारी बर्ड की स्पीशीज़ है, तो इसका आंसर है हमारा बर्ड्स ए। ओके, तो इसकी एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। सेकंड ऑप्शन था हमारा प्रिमेट्स, रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस। तो आपको लगेगा एम्फीबियंस, तो इसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो बर्ड्स एंड एम्फीबियंस में। ओके, तो इसका आंसर हम देख लेते हैं। Answer number A is birds is correct. Why the Ceylon frogmouth is the non sorry nocturnal small bird from Sri Lanka. मैंने आपको बताया सिलोन जो श्रीलंका का एशियन नेम था वो था Ceylon. Okay, so coppersmith barbet is an Asian barbet है हमारा एशिया का। Green chin minivet is a bird from Campanidea family. Okay, this is original species and white throated redstart belongs to Muscicapidae. So ये इनकी नॉर्मल फैमिलीज होती हैं जो का ओरिजिन होता है। ओके, तो ये हमारा है बर्ड्स की स्पीशीज़। तो इस टाइप के क्वेश्चंस मोस्टली आते हैं, आपको करंट अफेयर्स में मिल जाएँगे। कौन सी स्पीशीज़ हमारी करंटली है, कौन से, जैसे आपने देखा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज़ हैं जो माइग्रेट होती हैं। ओके, बर्ड्स की, एम्फीबियन, रेप्टाइल्स या न्यू डिस्कवर हुई हैं, उनके बारे में क्वेश्चंस आ सकते हैं। सो नेक्स्ट आता है हमारा फिर से रिजर्व्स के बारे में, डिफरेंट प्रोटेक्टेड एरियाज़ के बारे में ही क्वेश्चन है हमारा नाइन्थ क्वेश्चन। नाइन्थ क्वेश्चन कहता है which one of the following protected areas well known for the conservation of a sub species of Indian swamp deer. कौन होता है ये? बारहसिंगा को बोलते हैं Indian swamp deer that thrives well on hard ground and is exclusively gramivorous. Okay, तो ये हमें इसमें से बताना है कौन सा ये हमारा प्रोटेक्टेड एरियाज है, कौन सा नेशनल पार्क या सेंचुरी है जहाँ पे हमारा बारहसिंगा इंडियन स्वैम्प डियर है स्पीशीज पाई जाती है, स्पेशली कौन सा हार्ड ग्राउंड पे। ओके, हार्ड ग्राउंड वाला हमें स्वैम्प डियर बताना है और जो ओमनीवोरस हो। तो हमें यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, Kanha national park, Manas, Mudumalai wild wild life sanctuary and Tal Chhapar wild life sanctuary. तो इसका आंसर है हमारा A, Kanha national park. So हम पढ़ लेते हैं, swamp deer is found in Kanha national park, जो दो लोकेशंस हैं हमारी असम में, ओके, और छह लोकेशंस हैं उत्तर प्रदेश में, ये यहाँ पाया जाता है and they are no longer found in West Bengal. तो वेस्ट बंगाल में पहले पाए जाते थे, अभी पाए नहीं जाते, they are regionally extinct, वहाँ पे मोस्टली हमारे एक्सटिंक्ट ख़त्म हो गए हैं, ठीक है। तो वहाँ पे बारहसिंगा नहीं पाए जाते हैं, स्पेशली हमारा कान्हा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। ओके, एंड सो जो हमारा कान्हा नेशनल पार्क है ये हमारा एमपी में है। ओके, सो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। तो जो हमारा स्वैम्प डियर है, इंडियन स्वैम्प डियर्स की तीन स्पीशीज़ हैं, जो दो हैं हमारी स्वैम्पी एरियाज पे होती है, वन हार्डी ग्राउंड पे होती है। तो इस क्वेश्चन में हमें क्या पूछा गया था, ये हमें देखना है हार्डी ग्राउंड। ओके, तो ये हार्ड ग्राउंड पे आती है और स्वैम्पी दूसरी जो दो स्पीशीज़ है वो स्वैम्पी एरियाज में आती है। स्वैम्पी एरियाज जैसे हमारा दलदली एरिया होता है उसमें ये हमारा बारहसिंगा पाया जाता है। तो उसका आंसर है Kanha national park of Madhya Pradesh. फिर आता है हमारा question number ten is also from environment. Uh, which of the following are the most likely place to find the musk deer in its natural habitat? इसमें हमें मस्क डियर के बारे में पूछा गया है। तो आप देख सकते हो स्पीशीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बहुत ही एक्सटिंक्ट है, आप देख सकते हो, आ, बहुत ही प्रोटेक्टेड हैं या फिर एंडेंजर्ड स्पीशीज़ हैं या फिर नेशनल पार्क इनसे काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं। आप ऑलमोस्ट देख सकते हो एनवायरनमेंट से टेन टू इलेवन क्वेश्चंस पूछे गए हैं इस बार और काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ज्योग्राफी से इतने क्वेश्चन नहीं आए जितने एनवायरनमेंट से आए हैं। ओके, तो इस क्वेश्चन में हम बताते हैं कि हमें मस्क डियर का नेचुरल हैबिटेट कहाँ है। ओके, मोस्टली वो कहाँ पाए जाते हैं। तो इसमें हमें चार ऑप्शन दिए हैं, Askot wild life sanctuary, Gangotri national park, Kishanpur wild life sanctuary, Manas national park. So जो हमारे मस्क डियर होते हैं, ओके, मस्क डियर जो हमारे एक शाई एनिमल्स होते हैं, ज़्यादातर ये हमारे माउंटेनियस रीजन्स में होते हैं। ओके, चाहे हम साइबेरिया या हिमालयाज़ की बात करें तो अब एक हमारा जो सेंचुरी है एस्कॉट मस्क डियर सेंचुरी, ये हमारी पिथौरागढ़ जो एरिया है और उत्तराखंड में एक एस्कॉट का एरिया है, वहाँ से चौवन किलोमीटर दूर है, आप देख सकते हो। ओके, तो ये पिथौरागढ़ के एरियाज़ में पाया जाता है। तो फर्स्ट हमारा आंसर करेक्ट है Askot wild life sanctuary of Uttarakhand state. Second बात करता है ये जैसे हिली एरियाज़ में होता है तो गंगोत्री नेशनल पार्क है हमारा मस्क डियर्स का, ठीक है। तो सेकंड आंसर is correct. जो हमारा Kishanpur wild life sanctuary Manas national park ये हमारे करेक्ट हो गए, तो आंसर हो गया one and two and answer number A is correct.
फिर हम बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की, question number 11, which of the following are the reasons and factors for exposure to benzene pollution. Okay, ये, ये भी हमारा मिनरल से पूछा गया है, बेंजीन के पोल्यू-, बेंजीन से जो पोल्यूशन होता है ये हमें बताना है एक, ठीक है। ये भी हमारा एनवायरनमेंट का क्वेश्चन है, तो इसके हमें रीजंस बताने हैं क्या-क्या हो सकते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कहता है ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट, ठीक है, जो हमारा ट्रैफिक से गाड़ियों से, गाड़ियों में जो एग्जॉस्ट निकलता है उससे बेंजीन पोल्यूशन होता है कि नहीं। सेकंड है हमारा टबैको स्मोक, जो हम तंबाकू, आ, जलाते हैं उसके धुएँ से, वुड बर्निंग, लकड़ी के जलने से, यूजिंग वार्निश वुडन फर्नीचर, जो हमारा <clears throat> वुडन जो हमारा लकड़ी का फर्नीचर होता है उससे, using product made of polyurethane, polyurethane के प्रोडक्ट्स यूज़ करने से बेंजीन पोल्यूशन होता है या नहीं होता है, ये हमें बताना है। So answer number is D, ठीक है। ये सारे जो हमारे आप देख सकते हो सारे स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं हमारे, इन सबसे बेंजीन पोल्यूशन होता है क्योंकि benzene is a highly volatile and exposure to element occurs mostly through inhalation. Okay, जो ये पोल्यूशन है बहुत ही वॉलेटाइल है और इसका एक्सपोजर हमें बहुत हार्म पहुंचाता है जो हम इनहेल करते हैं इसका धुआँ। ओके, तो गाइस ये तो हमारे एनवायरनमेंट के क्वेश्चन। अब हम आगे हैं हमारे, अ, ज्योग्राफी के क्वेश्चंस पे। तो ज्योग्राफी का फर्स्ट क्वेश्चन इवन आप देख सकते हो जो हमारा सी सेट था उसमें तो फर्स्ट क्वेश्चन ज्योग्राफी का यही दिया गया था ओ एम टी में। So what is O M T, ocean mean temperature पे पूछा गया है और इससे रिलेटेड कौन सी, अ, स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं ये हमें बतानी है। तो हम स्टेटमेंट 1 पढ़ लेते हैं। स्टेटमेंट 1 कहती है ocean mean temperature is measured up to depth of up to a depth of 26 degree, uh, Celsius isotherm, which is one one twenty-nine meters in southwestern Indian Ocean during January से मार्च। तो फर्स्ट स्टेटमेंट कह रहा है कि जो हम ओशन मीन टेम्परेचर है, कितना हमारे, आ, समंदर का टेम्परेचर हो सकता है, उसको हम 26 डिग्री के, आ, आप देख सकते हो 26 डिग्री सेल्सियस की गहराई में नाप सकते हैं, जो हमारा साउथ वेस्टर्न इंडियन ओशन है, जहाँ से हमारा साउथ वेस्ट का मानसून आता है, इंडियन ओशन है हमारा, आ, आप देख सकते हो इंडियन कॉन सब कॉन मेन लैंड के, आ, बिल्कुल साउथ में, ठीक है, उसके साउथ वेस्टर्न एरिया में, और किस टाइम में, जनवरी से मार्च में, ठीक है, इस टाइम पे हम उसको मेजर कर सकते हैं, ये बोलते हैं हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट। सेकेंड स्टेटमेंट कहती है ocean mean temperature collected during January to March can be used in assessing, uh, whether the amount of rainfall in monsoon will be less और more than a certain long term mean, के जो हमारा मानसून में बारिश होगी वो कम या ज़्यादा होगी, ये हम लंबे समय तक इससे, आ, जान सकते हैं कि नहीं। तो इसका आंसर है हमारा नीदर वन नॉट टू, ना ही फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है ना ही सेकंड। ये जानते हैं हम क्यों स्टेटमेंट 1 इनकरेक्ट क्यों है, क्योंकि हमारा जो 26 डिग्री आइसोथर्म is witnessed at depth of between 50 to 100 metre, उसमें क्या दिया हुआ है one two ninety one twenty nine metres. तो इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि हमारा 50 से 100 मीटर्स के डेप्थ में हम 26 डिग्री के आइसोथर्म पे नाप सकते हैं हमारा मानसून के बारे में। सेकंड स्टेटमेंट हमारी गलत है। सेकंड स्टेटमेंट क्यों गलत है हमारी, क्योंकि जो हमारा ओशन मीन टेम्परेचर है 2018 के जब डाटा था जनवरी से मार्च लेके, उसमें ये डाटा कलेक्ट करा कि हम आ, कम से कम we were able to predict with 80% probability है, उसमें 80% संभावना है कि हमारा जो इस साल का मानसून है वो हमारा एवरेज था, हमारा बिलो एवरेज था ड्यूरिंग जून टू सितंबर। जो हमारा रियल मानसून पीरियड है तीन महीने का, जून से सितंबर में मानसून आता है, उस पीरियड में हमने आ, कम से कम 80% हम प्रोबेबिलिटी थी उसको आ, नापने की। ओके, तो ये स्टेटमेंट हमारा भी इनकरेक्ट है, इसमें गलत लिखा गया है, करेक्ट, दिस इज़ इनकरेक्ट, तो हमारा answer number D is correct. Third question आ गया है हमारा करंट। सो हमारा सियाचिन ग्लेशियर कहाँ सिचुएटेड है ये हमें बताना है। तो ये कुछ फोर लोकेशंस दी गई हैं। जैसे कि आप जानते हो कि अभी डिस्प्यूट चल रहा था हमारा इंडिया चाइना का, या फिर नॉर्मली जो चलता है इंडिया पाकिस्तान का, तो जो हमारे जम्मू कश्मीर लद्दाख के जो रीजन्स है, टेरिटोरियल डिस्प्यूटेड रीजन्स है, उनसे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, हमारे करंट अफेयर्स से आते हैं। आ, तो इसमें से पूछा गया है सियाचिन ग्लेशियर किस आ, एरिया की तरफ पड़ता है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। ईस्ट ऑफ अक्साई चीन, ये हमारा अक्साई चीन है, this is our Leh, and ये हमारा गिलगिट है और हमारी नुब्रा वैली। तो इसमें हम बताना है किस एरिया में पड़ता है। तो ये हमारा सियाचिन ग्लेशियर आप देख सकते हो लद्दाख के नॉर्थ में है, तो हमें बताना है इसकी लोकेशन। तो ईस्ट ऑफ अक्साई चीन, अक्साई चीन के ईस्ट में है नहीं, ये इसके थोड़े वेस्ट में है, तो ऑप्शन वन गलत हो जाएगा। ईस्ट ऑफ ले, ये हमारा ले है, लेक के नॉर्थ में है, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। नॉर्थ ऑफ गिलगिट, गिलगिट खुद नॉर्थ में है, तो ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो गया। North of Nubra valley, so there is a Nubra valley present है। ओके, सो आप इसको जूम करके देख सकते हो, दिस इज, ये हो गया हमारा Siachen glacier. Okay, this Siachen glacier. और ये आप देख सकते हो कुछ हमारे एरियाज देख रखे हैं जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन करना है। फॉर एग्जांपल अक्साई चीन जो एडमिन करता है, एडमिनिस्ट्रेशन बाय चाइना, और उसको क्लेम करता है इंडिया। शक्सम वैली है जो हमारा चाइना एडमिन करता है, उसे क्लेम करता है इंडिया। आज़ाद कश्मीर है जो हमारा एडमिन करता है पाकिस्तान, इसे क्लेम करता है इंडिया। तो ऐसे कुछ रीजन्स दे रखे हैं जो हमारे डिस्प्यूटेड हैं, जो पता नहीं है अभी किसके अंडर आते हैं। कुछ लोग कई भी कंट्रीज क्लेम करती है कि हाँ हमारा है, और कुछ कहती है कि ऑलरेडी हमारा पार्ट है हमारे मेन मेनलैंड एशिया, हमारे जो सॉरी नेशंस का। तो ऐसे ही हमारे और रीजन्स हैं, जैसा कि आप देख सकते हो नॉर्दर्न एरियाज़ हो गए, सियाचिन ग्लेशियर और जम्मू कश्मीर। ओके, तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट है हमारे करंट अफेयर से, प्लस हमारा जो बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा था टेरिटोरियल का, ओके, नॉर्थ एरियाज़ में, नॉर्थ ईस्टर्न एरियाज़ में, तो ये सियाचिन ग्लेशियर का क्वेश्चन इसलिए आया है। तो आंसर नंबर हमारा डी है, हमारा नुब्रा वैली के नॉर्थ में पड़ता है, आंसर नंबर डी। फिर आ जाते हैं हमने फोर्टीन क्वेश्चन पे। फोर्टीन क्वेश्चन आया हमारा ज्योग्राफी से। सो, हमें इसमें तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं। ओके, ये भी हमारे एटमॉस्फेयर से रिलेटेड है, winds, temperature and other things. तो हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कहता है। स्टेटमेंट वन कहती है jet streams occur in northern hemisphere only. Jet stream से ऐसी विंड्स हैं, आप देख सकते हो जो हमारे अर्थ के एटमॉस्फेयर में आ, चलती हैं। तो ये स्टेटमेंट वन कह रहा है ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होती हैं सिर्फ, लेकिन ऐसा नहीं है, ये नॉर्दर्न साउदर्न में भी होती हैं। तो statement one is incorrect. Statement second कहता है only some cyclones develop an eye. Only some cyclones develop an eye. ये कहता है कुछ जो साइक्लोन्स होते हैं, ओके, बवंडर, पानी के समंदर के बवंडर होते हैं साइक्लोन्स, उनको उनमें सिर्फ कुछ ही एक आई बना पाते हैं। जो समंदर जब साइक्लोन आता है, जब वो गोल गोल घूमता है, उसके बीच में जो एरिया होता है उसको आई के रूप में देखा जाता है। तो कुछ साइक्लोन्स आई बनाते हैं, ये कहता है। So second statement is correct. Third statement कहता है the temperature inside, sorry the temperature inside the eye, जब वो साइक्लोन बना लेगा और उसके आई का अंदर का जो टेम्परेचर होगा वो हमारे 10 डिग्री सेल्सियस से कम होगा सराउंडिंग्स में। तो ये स्टेटमेंट हमारी गलत है, क्योंकि वो स्टेट जो टेम्परेचर होता है वो अराउंड 21 डिग्री का होता है, 21 डिग्री फ़ारेनहाइट का, जो ऑलमोस्ट हमारी सराउंडिंग में एयर है, हमारे एटमॉस्फेयर में एयर है, उसके टेम्परेचर से ज़्यादा ही रहता है। ठीक है, तो इसका आंसर हो गया हमारा सी, सेकेंड ओनली। इसकी एक्सप्लेनेशन हम देख लेते हैं। So answer number is C, second only and one third incorrect. क्यों इनकरेक्ट हम देख लेते हैं। जो हमारी जेट स्ट्रीम्स होती है हमारी नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर में भी चलती हैं। ओके, जो हमारा ग्लोब होता है उसके नॉर्दर्न और साउदर्न हेमिस्फीयर में भी जेट स्ट्रीम्स चलती हैं। The actual appearance of the jet stream result from the complex interaction between many variables. बहुत सारे रीजंस होते हैं इनके इंट्रैक्शन के, जैसे कि हमारी high and low pressure system. Okay, जो एक लोकेशन है उस पर हाई प्रेशर भी है एंड लो प्रेशर का सिस्टम है, वार्म एंड कोल्ड एयर, वहाँ पे गर्म और ठंडी हवा है और सीजनल चेंज हो रहा है, इस वजह से हमारा जेट स्ट्रीम्स होती हैं। तो ये हमारा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। ओके, तो यहाँ पे नॉर्दर्न नहीं सिर्फ साउदर्न में भी जेट स्ट्रीम्स चलती हैं। सेकेंड स्टेटमेंट हमारी सही है एकदम कि आई बनाता है। ओके, थर्ड थर्ड स्टेटमेंट है जो टेम्परेचर को लेके कहता है, ये गलत है हमारी। क्यों गलत है? जो वार्मेस्ट पार्ट होता है एरिन्स आई का was almost twenty one degree Fahrenheit, जो हमारी सराउंडिंग एयर से कम होता है, और इसमें एक डिफरेंस होता है, dramatic difference from the air around it. Above seven point five miles high the ice temperature dropped. जब वो सेवन पॉइंट फाइव माइल्स पे चला जाता है तो उसका टेम्परेचर गिर जाता है and it's quickly To the same to temperature as the air outside the eye. जो उसके बाहर फिर टेम्परेचर होगा वो उसके सेम हो जाता है गिर के, उतना सराउंडिंग एयर की तरह स्टेटमेंट ठीक हो जाता है। तो ये हमारा टेन डिग्री से कम नहीं होता है। ओके, तो ये हमारा स्टेटमेंट गलत है and answer number is two second only. फिर आ जाता है हमारा ज्योग्राफी का लास्ट क्वेश्चन जो पूछा गया है। ये आया हमारा रिवर, रिवर से और ये कहाँ पे बहती हैं, कौन से समंदर में बहती हैं, तो ये हमारा रिवर से पूछा गया है क्वेश्चन। तो इसमें हमें रिवर्स दी गई हैं और ये बताया गया किसमें बहती हैं। तो चार ऑप्शन है हमारी, जो मेकोंग है, ओके, तो ये हमारा फ्लो करती है अंडमान सी में, ये हमें बताना है। या सेकंड है थेम्स जो आयरिश सी में जाती हैं, third is Volga, Caspian Sea, Zambezi, Indian Ocean. Okay, तो ये हमारी चार रिवर हैं। सो मेकोंग गंगा भी जिसे बोला जाता है कि हमारी चाइनीज़, चाइनीज़ रिवर है मेकोंग, हमारी एक चाइनीज़ रिवर है, तो ये अंडमान सी में नहीं जाती है, ये हमारी साउथ चाइना सी में जाके गिरती है, समंदर में मिल जाती है जाके। सेकंड is Thames, Thames जो हमारा आयरिश सी है, नहीं, थेम्स हमारी, आ, ए, आप देख सकते हो हमारी इंग्लैंड में है ये, आ, इसको <clears throat> Thames है, ये आयरिश सी में नहीं जाती है, ये हमारी फ्लो करती है नॉर्दर्न सी में। ओके, नॉर्दर्न सी में। And third is Volga, Caspian Sea में जाके गिरती है Volga river. Okay, this is correct. And Zambezi river जो हमारी जाम्बेजी अफ्रीका में है और ये हमारा, जो हमारी, साउथ आप देख सकते हो इंडियन ओशन है, हमारे सदर्न, सदर्न मेनलैंड एरियाज़ में वहाँ पे जाके गिरती है, तो ये भी करेक्ट है। तो answer number is three and four only, that is C. Okay, इसके एक्सप्लेनेशन में हम देख लेते हैं जो हमारी मेकोंग है साउथ चाइना सी में गिरती है और इसका डेल्टा बनता है हमारे वियतनाम में। एंड थेम्स रिवर जो हमारी नॉर्दर्न सी में जाके फ्लो करती है, जाती है किसके द्वारा, थेम्स एस्चुरीज के द्वारा। So guys this is the end of the today's video. ये हमारे Geography और Environment के क्वेश्चन से जो पूछे गए थे। uh, आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताएं। एंड द नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हैं। And thanks for watching.